इंडिया ऑक्यूपाइड कश्मीर है, जो इंडिया के कब्जे में कश्मीर है, इतना डेवलप कर रहा है उसको। मैं आपको और गिनवाता हूँ, आप हिसाब लगाएगा। इलेक्ट्रिक बसेस, उसके बाद दुनिया का सबसे ऊंचा सिनेमा, उसके बाद यूनिवर्सिटी निज़ाम, उसके बाद हॉस्पिटल का सारा निज़ाम। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपको तो जी ट्वेंटी की मीटिंग भी इंडिया कश्मीर के अंदर रखवा रहा है। कैसे देखते हैं आप इन चीज़ों को कि क्या साबित करना चाह रहे हैं इंडिया कि पाकिस्तान अपने कश्मीर पर क्या कर रहा है? पहले तो उसका जवाब दे दें।
जी, पाकिस्तान अपने मसाइल से निकलेगा तो बाकी कोई कश्मीर के बारे में सोचेगा। अगर हम बात करें है ना, इकोनॉमिकली बहुत एक स्ट्रॉन्ग पावर बन चुका है। उसकी जीडीपी देखें तो टॉप हमारे जो फाइव कंट्रीज़ हैं, अमेरिका, चाइना, अब हालांकि उसकी जो जीडीपी है यूके को बीट कर गया है और अपनी इन्वेस्टमेंट, अपने जो लोगों की इन्वेस्टमेंट है वो अपने कंट्री में लेके आ रहा है। इसकी वजह से जो है ना वो दुनिया को एक अपना नया चेहरा दिखाना चाह रहा है कि भाई हमारे पास पावर, लोगों लोग अगर हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उनकी इन्वेस्टमेंट ज़ाया नहीं होगी। इसी तरीके से वो जो डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ हैं, डिफरेंट कंपनियां हैं, उनको अपने मुल्क के अंदर मुतारिफ़ करवा रहे हैं और साफ ज़ाहिर है इससे उनका जो एक इंटरनेशनल लेवल पे जो एक इमेज है वो बेहतर होगा। तो इन चीज़ों को देखते हुए वो एक अब मेरे ख्याल से तो एक डेवलप कंट्री में शुमार हो रहा है। अब अगर पाकिस्तान की बात देख लें तो हमारी इकॉनमी का बहुत बुरा हाल हो गया है। यहाँ पे खाने पीने की और ज़रूरियात ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो लोगों की अप्रोच से बाहर हो रही हैं, तो वो इन चीज़ों पर कैसे तवज्जो अपनी दे सकेगा और दूसरों के बारे में कैसे सोच सकेगा। पर्सनली जो मेरा ख्याल है कि उसको पहले अपने घर के हालात ठीक करने चाहिए, उसके बाद जो है ना कश्मीर कश्मीर हाँ ठीक है एक इंटरनेशनल इशू है, हमारा हमारे भाई रहते हैं वहाँ पे, लेकिन सबसे पहले अपने घर को देखना चाहिए।
एक फैक्ट बताऊंगा आप, इंडिया के अंदर पैंतीस रुपए किलो और कश्मीर के अंदर उनको मिल रहा है, क्या वो पैंतीस को छोड़कर हमारे पास डेढ़ सौ के लिए आए?
नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे। अगर इसका एक सुलझाव है कि हमें जो है ना अपने इख्तलाफात भुलाकर अपने हमसाया मुल्क के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने का टाइम है।
एक मिनट का टाइम है।
हम अपनी ट्रेड को उनके साथ बेहतर करें, सामान की तिजारत करें, उनसे चीज़ें लें और जो उनके पास चीज़ें नहीं हैं उनको दें, तो इस इस तरह से हालात ठीक होंगे। ये दूसरों के मामलात में टांग अड़ाकर और अपने हालात ख़राब करना कोई बेहतर चीज़ नहीं है।
आपको नहीं लगता कि कश्मीर का कार्ड खेला जाता है? कैसे आप किसी भी मुल्क की बात करें, पाकिस्तान की या फिर इंडिया की, जब वोट नज़दीक आते हैं तो दोनों मुल्क के पॉलिटिशियन कहते हैं कि भाई कश्मीर का मसला हल करवा देंगे। कश्मीर को लेकर दोनों मुल्क की अवाम अवाम इमोशनल हो जाती है। इमोशनल आपको नहीं लगता कि ब्लैकमेल हो रहे हैं कहीं ना कहीं हम कश्मीर के नाम पे?
देखें हमारे यहाँ तो इसका ज़्यादा नहीं है। हाँ इंडिया की जो गवर्नमेंट है मैं तो यही कहूँगा कि वो
सर कैसे?
देखें, मोदी वही है जिसने गुजरात में जो है ना मुसलमानों का कत्लेआम कराया था, तब वो प्रूफ नहीं हुआ, लेकिन बातें तो हैं ना।
सर ये प्रूफ नहीं हुआ।
और जब गवर्नमेंट में होता है बंदा तो वो बातें प्रूफ होती भी नहीं है। जब बंदा पावर में होता है तो वो सारी चीज़ें उसकी फेवर में होती हैं। अब हमारे यहाँ देख लें, मियाँ साहबान के यहाँ इतना केसेस थे, इसहाक डार के यहाँ इतना केसेस थे। अब उनकी मैं देख रहा था कि जो प्रॉपर्टी जो सीज़ की गई थी वो दोबारा हैं। इंसाफ मैं कहूँगा
आपको पता है पाकिस्तान जस्टिस के लिहाज से कौन से रैंकिंग में आता दुनिया की?
टॉप टॉप
150 के 150 के हम लाइन में जा रहे हैं, 150 के।
तो मैं बताऊंगा कि पाकिस्तान में कानून वो मकड़ी का जाला है जिसको बड़े जानवर तो फाड़ के निकल जाते हैं, लेकिन जो छोटे हशरात हैं वो उसमें फंस कर रह जाते हैं, और वो छोटे हशरात यहाँ के आम लोग हैं।
बड़ी जुल्म की बात।
जी जुल्म तो है
तो फिर देखिए जुल्म फिर सब पे होता है। जब आपको नहीं लगता कि अल्लाह ताला की लाठी जो बे, बेआवाज़ है?
जी, ये तो बात सही है। एक नए निज़ाम की ज़रूरत है हमारे इस मुल्क को। कल इंतखाबात हुए हैं, वो कल आके भी आप लोगों को अंदाज़ा होगा, लेकिन उसमें भी बड़ी बदनज़मी का मुजाहरा हुआ है, फायरिंग शायरिंग भी हुई है। तो अल्लाह खैर करे, देखें हालात ठीक हो जाएं शायद।
लास्ट पे कश्मीर की तरफ वापस लेके आऊँगा आपको कि इंडिया कहता है कि हमने कश्मीर के ऊपर इतना सारा कुछ डेवलपमेंट कर लिया है, आपने सिर्फ कश्मीर का नारा लगाने के अलावा किया क्या है अपने कश्मीर के लिए? तो हमारे पास उसको देने के लिए, इंडिया का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए कोई आंसर है आपके पास?
नहीं, वो बिल्कुल सही कहते हैं, हमारे पास सिवाय बातों के और कुछ नहीं है। इसका सिंपल सा जवाब यही है, मेरे पास तो यही है। हमारे पास बातें हैं, उनके पास काम करने को है।
बिल्कुल सही। तो फिर देखिए ना कि कश्मीर के अंदर फिर हम ये कहते हैं कि भाई कश्मीर हमें दे दो, हमें लेके आना चाहिए।
जी
नो डाउट कि दुख होता है कि कश्मीर एक, आपको क्या लगता है कि इंसानियत की जंग है यहाँ पर या फिर लैंड को लेके, पावर को लेके हम यहाँ पर लगे हुए कि भाई वो हमें चाहिए?
यार, दोनों को ना उसके रिसोर्सेज चाहिए। हम कौन होते हैं यार अब उनके बारे में पूछने वाले, सोचने वाले, उनके इंटरेस्ट देखने वाले। ठीक है यार, वो एक उनको अपना रेफरेंडम दे दें, उनके अपने हाल पे छोड़ दें कि वो क्या चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ आना चाहते हैं, कश्मीर के साथ, वो इंडिया के साथ जाना चाहते हैं, या फिर वो एक अलहदा स्टेट के तौर पर आना चाहते हैं। ये ऑप्शन मौजूद है ना हमारे पास, तो उनके अवाम पे छोड़ दें, उनके अपने भी लीडर हैं, ठीक है, उनको अपना काम करने दें।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
हम एवें वखरे जो है ना उनके बने हुए हैं।
बिल्कुल सही। मैं आपको कश्मीर के मामले में एक और के, एक और मुआहदे की तरफ लेके जाऊंगा, शिमला मुआहदा उन्नीस सौ इकहत्तर की तरफ। जब हमारे जब हमारे अफवाज इंडिया के कब्ज़े में गई तो तब हमारे से हमारे जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे तो उनसे एग्रीमेंट साइन करवाया गया शिमला मुआहदा। आपको नहीं लगता कि जब हमने मुआहदे के ऊपर साइन किया कि भाई ये इंडिया जो कश्मीर का मसला इंडिया और पाकिस्तान का आपसी मसला खुद मिलकर सॉर्ट आउट करेंगे, तो फिर बाकी तीसरी ताकतें तो दूसरी दूसरी साइड पर रह गई ना सर?
ये उनका बायलेटरल मसला है, इन पे ये दो ही आपस में मिल बैठ के कोई काम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसमें आप सही कह रहे हैं कि इसमें ये हुआ था कि इसको एक बाहिमी मतलब कि मसला करार दे दिया था और किसी भी कुव्वत के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो इसमें सालिस के तौर पर इख्तियार हासिल नहीं है उसको।
तो फिर सर एक और सवाल, हम जाते हैं यूएन के अंदर, हम जाकर बड़ी बड़ी स्पीचेस देते हैं, उन स्पीचेस की कोई वैल्यू नहीं है ना, हमें अब पहले इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात को बेटर कर लेना चाहिए या नहीं? ज़रूरत तो इंडिया और हम दोनों मिलकर बैठ कर मसले हल होंगे। यूएन के अंदर जाकर स्पीच देकर अपना नाम बनवा के हमें कोई बेनिफिट है इससे?
इसका मैं आपको पहले ही जवाब दे चुका हूँ कि ये मसाइल हमें आपस में बैठ के, मेज़ पे बैठ के हल करने वाली चीज़ें हैं।
एग्जैक्टली
ये किसी दूसरी ताकत इसमें इन्वॉल्व हो ही नहीं सकती। जब यार मियाँ बीवी राज़ी तो क्या करेगा काजी?
क्या करेगा काजी, बिल्कुल सही बात।
आपस के मामला सही कर लें तो काम तो वैसे ही ठीक हो जाना है।
एग्जैक्टली सर, फिर फिर हमने सर बीच में से हमने ट्रेड भी ख़त्म कर दी जब 370 का आर्टिकल को हटा दिया गया, तो सर इस तरह से हालात और मज़ीद ख़राब की तरफ नहीं जाते?
हालात ख़राब तो हो चुके हैं भाई, अब इनको बेहतर बनाने का टाइम है।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
अल्लाह खैर करेगा, मामला बेहतर हो जाए, हमारी तो दुआ है ये।
बहुत ज़बरदस्त यार, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much and nice to talk with you.
अपना ऑटो पार्ट्स का।
माशाल्लाह, वेरी नाइस। बेसिकली आज का बात करने का पर्पस है कि इंडिया के अंदर एक कालका शहर और दूसरा शिमला, शिमला और कालका के दरमियान एक नया इनिशिएटिव ले लिया इंडिया ने कि हाइड्रोजन ट्रेन, हाइड्रोजन ट्रेन मुतारिफ करवा दी है।
जी। अच्छा।
शिमला पता कहाँ पर है आपका?
शिमला है, जिस तरह आपका यहाँ पे मरी है, इस तरह शिमला है वहाँ पे।
एग्जैक्टली इतना इतना बड़ा इनिशिएटिव ले रहा है इंडिया हाइड्रोजन ट्रेन के ऊपर। अगर मैं अपने ट्रेन लेवल की बात करूँ, हमारा ट्रेन सेक्टर कहाँ पर है?
हमारा ट्रेन सेक्टर तो बस आपको ही पता, मुझे ही पता, बेहतर आप बेहतर जानते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, हम कहाँ पे खड़े हैं। हमारे पास पेट्रोल नहीं है ट्रेन चलाने के लिए, तो हम आगे क्या बात करें।
बिल्कुल सही। अगर मैं आपको बात करूँ ट्रेन निज़ाम की, तो इंडिया के अंदर इस टाइम अंडर वाटर ट्रेन, अच्छा बुलेट ट्रेन, वंदे भारत ट्रेन, हज़ारों ट्रेन मुतारिफ करवा दी है। क्या वजूहात है कि ट्रेन निज़ाम उनको पता चल गया कि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर दू, दूसरी कंट्री से जो विजिट करने आते हैं बहुत अहम है?
बहुत। आप दुबई आप देख लें अपना, दुबई सारा आपका टूरिज्म पे चल रहा है इस टाइम। वो तेल तो कब का ख़त्म हो गया उनके पास, तेल ऑयल का कोई बेनिफिट नहीं है उनके पास, सारा टूरिज्म का पैसा है जो कमा रहे हैं, कर रहे हैं। अभी भी नया प्रोजेक्ट है उनका चल रहा, वो अब शुरू कर रहे हैं उसमें सारा कुछ। वहाँ के टूरिज्म तो हर चीज़ है ना। ये सारे बैठे हुए इधर कैंप में बैठे हुए हैं, क्या है, लड़के वगैरह आते खाना पीना करते, इससे अर्निंग है। बाकी कारोबार आप भी देख लें क्या है, हर बंदा ही रो रहा है। कोई बंदा उठा ले, न्यूज़ वाले उठा ले, आप न्यूज़ वाले भी आप कह रहे हैं कि भाई हमें पब्लिसिटी नहीं, हमारे को कोई सपोर्ट ही नहीं। बात यही है हर जगह के आप जब तक आवाम को सपोर्ट नहीं करेंगे, तो जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे जब तक आपका मुल्क नहीं चलेगा, कोई भी है।
बिल्कुल बिल्कुल सही। आप एज अ पाकिस्तानी मानते हैं कि इंडिया ने हमसे ज़्यादा तरक्की कर ली है?
बहुत देखिए टू बी फैक्ट है बात जो देखिए कड़वी है लेकिन सच्ची है कि इंडिया ने तरक्की किया। हमारा देखे ना आप जीडीपी देख लें, हमारा 94.58 पे चला गया। वहाँ के हम छः परसेंट में मुल्क चला रहे हैं, छः परसेंट में मुल्क क्या चला रहे। मैं अभी पिछले दिनों research कर रहा था तो देखा कि तीन हफ्ते का वो कह रहे हैं आपके पास राशन है पाकिस्तान।
अब वो क्या तीन हफ्ते का राशन क्या चल रहा है, डॉलर हमारे पास नहीं है, कोई भी चीज़ हमारे पास प्रॉपर नहीं है। अब ये देख लेना, हमारी अपनी खेती होने के बावजूद, अपने प्याज सब्जी होने के बावजूद इतना महंगा है, महंगाई है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर मैं बहुत सारे पाकिस्तानियों को ये बता, वो हमसे ज़्यादा डेवलप है तो लेकिन उस फैक्ट को तस्लीम नहीं करते हम, क्या बात है?
अब देख, देखें ना, अब वो बात तो वही होगी कि आप ना मानो तो ना मानो, अब कहोगे बल्ब नहीं चल रहा तो नहीं चल रहा ना, लेकिन नज़र आ रहा है कि चल रहा है। बात टू बी फैक्ट यही है कि आप अगर आप ना मानने पे हो तो ना मानो, लेकिन जो फैक्ट मांगना आपने फैक्ट मानो। अगर दुनिया भी देखो वो एक जलन के अलावा तो इंडिया ने वाकई तरक्की की है।
बिल्कुल <laughs>
मैं भी एनसीए पढ़ा हूँ थोड़ा तो, लेकिन मुझे इसलिए पता फिल्मोलॉजी का।
बिल्कुल सही। तो अगर मैं बात करूं अभी ए, एक और ट्रेन बन रही है भाई, दुबई देखें, दुबई अभी इंडिया के साथ ऐसे है कि जैसे मेरी मुट्ठी देख लें। दुबई ने इंडिया को कहा कि भाई फ्लाइट्स बहुत ज़्यादा लेट हो जाती हैं दुबई में हमारे और आपके तरफ बिजनेस बहुत ज़्यादा है, तो मैं अब दुबई ने कहा कि मैं आपको गिफ्ट देता हूँ, क्या गिफ्ट देगा? अंडर वाटर ट्रेन बनाने जा रहा है मुंबई टू यूएई के दरमियान।
दुबई के अंदर जा, दुबई
कैसे देखते हैं आप इस चीज़ को कि इंडिया के साथ लोग बताओ हम कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं आती।
वजह वही है कि देखिए बात सीधी है, सीधी हो रहा है फ्रंट वो अच्छा दिखा रहे हैं दुनिया को, हमारी तो दुनिया में हमारे देखें सीधी टू बी फैक्ट बात है कि हम लोग बहुत डाउन पे हैं, हमारा वो हाल है और श्रीलंका वाला हाल हुआ है, सीधी बात है। बस ये थोड़े बहुत जो अल्लाह के वली वगैरह हैं बैठे हुए, अल्लाह के लोग हैं, वो मुल्क चल रहा है तो चल रहा है, उनकी दुआओं से बाकी रह कुछ नहीं गया इस मुल्क में।
लेकिन फैक्ट की बात यह है कि यहाँ पर आपको लगता है कि हम कौम है या फिर हम पॉलिटिशियंस के दरमियान बटे हुए हैं कि तुम नून लीग के, मैं मुस्लिम लीग नून का, तो दो चार बंदे अलग अलग को लेके बैठे हुए, यहाँ पर कौम बनी हुई है, हम कौम बने हम।
कौम देखें जो यंग जनरेशन है ना, जो हमारी यूथ है, जिस तरह मैं हूँ, आप हैं, जो भी है यूथ है, उसमें उनमें कौम नहीं है। देखिए जब आप पैसे को तरजीह दे देंगे ना अपने कोई भी बड़े से, मैं क्या फॉर एग्जांपल अब आप देख लें कि यहाँ पे कोई अभी एक बुज़ुर्ग आया था, कोई भी आपके घर में बुज़ुर्ग है, हम फिर भी है या करते चलो यार उनके सामने यूँ ना करें कुछ ना करें तो, लेकिन जो आने वाली नस्ल है वो उसके अंदर मुझे नहीं नज़र आ रहा। जब हमारे अंदर से दीन ख़त्म हो जाएगा मतलब हम लोग गए। जब देखें ना हमारा बेसिक तो हम लोग मुसलमान क्या हमें दीन पे है ना, हमारा दीन में से आता है कि यार आप थोड़ा अच्छा बर्ताव रखो, लेकिन हम देख लेना आप यहाँ पे मांगने वाले के साथ क्या करते हैं, और अल्लाह भला करे और जा भाई क्या कर रहा है तू, ये वो फलाना ढमका। बात सारी फैक्ट ये, आप जब अंदर से स्टेबल, हम हुक्मरान भी हम नहीं बनाए हैं, हमारे जैसे ही हैं ना सारे। तो बात फैक्ट यही है कि हम जिस तरह की लोग उस तरह के हुक्मरान, दीन इस्लाम का दौर है।
क्या Narendra Modi as a PM अपने मुल्क के लिए सही है?
देखें वो बेटर वो जानते हैं, लेकिन जो हमें दिखाई देता है वो उसके लिए ठीक है। देखें जो हमें दिखाई देता है वो उनके उधर भी करप्शन है, वो भी तंग है इंडिया वाले, लेकिन वो पैसे देखें ना, बात सारी होती है कि हम मानते हैं जी बेईमानी हर जगह है, लेकिन।